पर आपको बता दू फ्रेंट्स कुछ ऐसे फ्री टूल्स है मतलब कुछ ऐसी फ्री एक्सेंशन है गूगल क्रोम की जिसे आप बिल्कुल फ्री में यूज कर सकते हैं आप अपना on-page SEO और कुछ basic ऐसे off-page SEO की चीज़े हैं जो आप उसके अंदर देख सकते हैं कहीं के बार होत करता हूँ तो उसी समय मुझे पता लग जाता है कि मैंने कौन सी चीज मिस करी है वो कौन सी मैं extension यूज करता हूँ मैं आज आपके साथ share करूँगा जिससे आपको सारी basic knowledge हो जाएगी आपका meta description, URL आप कैसे लिखेंगे, title कैसे लिखना है, h1, h2 के tag अगर आपने नहीं दिय यह सारी details उसके अंदर पता लग जागी, काफी अच्छी extension है, free extension है तो इसको आप use जरूर करें, personally मैं इस extension को use करता हूँ तो मैंने सोचा उसको आपके साथ share करूँ, वो कौन सी extension है, उसको कैसे use करना है, उसके benefits क्या है, वो तो मैं laptop की screen पे चलके बताँगा, पर हमेशा की मैं एक बात बोलूँगा, अगर आप मेरे चैनल में नहीं, तो मेरे चैनल को subscribe करें और इस bell icon को जरूर प्रेस करें, मैं हूँ विदान तो welcome है आपका techno विदान चैनल में, अब मैं आपको अपने laptop की screen पे लेके चलता हूँ, और वहाँ पे इन extension का नाम और उसकी advantages आपको सार everywhere और keyword कीग है, इसके उपर आप click करेंगे तो direct आप इस extension पर आएंगे, और आप देखेंगे friends यह से वही परसन है, वही ओनर है, जिसका keyword कीग और keyword everywhere है, तो इस extension के उपर आप trust कर सकते हैं, यहां से आपको काफी अच्छी details मिलेगी, मैं page नीचे करके दिखा देता हूँ, friends य कोई broker link है, तो यह उसी समय find करेगा, जिसे आप ठीक कर सकते हैं, और भी इसके अंदर आपको options मिलेगी, एक बर इसको install करके मैं आपको बताता हूँ, यहां लिखा है add to chrome, इसके उपर आपने click करना है, और add extension के उपर आप click करेंगे, यहां पर आप देखेंगे friends मेरी extension उपर मैंने एक post लिखे दी, अब मैं उस post को open करूँगा और check करूँगा उसका on page SEO, यहां पे आप किसी भी website का सिर्फ अपनी ही नहीं किसी भी website का on page SEO चेक कर सकते हैं, चाहे वो आपके client है यहां फिर आप किसी दूसरी website का on page SEO देखना चाहते हैं, जिससे आपको यह idea लग जाए कि आपने अपनी website में या अपने webpage में कौन सी ऐसी गलती करी है, जो उसने नहीं करी, जिससे उसकी post आपकी post से उपर rank हो चुकी है, आप देखेंगे मैंने अपना webpage open कर लिया है, और यहां पे मैंने जैसे ही click कर रहा है, यहां पे मुझे कुछ options मिल रही है, अब सबसे पहली option है, analyze on page SEO, इसके उपर मैंने click करा, यह मुझे URL दिखा रहा है, जो मेरी website का URL है, प्लस title दिखा रहा है, जो 42 characters का है, और minimum 60 होने चीए, तो मेरा under 60 है, तो उसके लिए बिल्कुल ठीक है, description में यह empty दिखा रहा है, तो इसका मतलब friends मैंने इसके description add नहीं करी, बहुत पहले मैं इस article को लिखा था, लगवर 8-9 महिने हो चुके इस article को लिखे हुए, तो इससे आपको यह पता लग जागा कि friends आपकी छोटी छोटी कहां क्या mistake हो रही है, उसके बाद इसने मुझे canonical URL दिखा दिया, और नीचे मैं page को करूँगा, तो आप देखेंगे friends यह मुझे tags दिखा और है, OG URL, title, type, images, यह सारी details आपको बताएगा, आपके on-page SEO से related, अगर आपने कुछ भी miss कर रहा है, तो friends यह उसको clear करेगा, प्लस इसने आप देखेंगे मेरी image का size बता दिया, 740 by 389, यह जो मेरी image है, वैसे 640 by 360 होना चाहिए, मेरी image का size थोड़ा सा बढ़ा है, तो अब म Twitter के अंदर जो मैंने title दे रखा है, image दे रखें, वो सारी यहां पर show कर रहा है, यह तो इसका first option थी, अब यहां से वापीस जाएंगे, यहां लिखा है highlight all links, जैसी मैं इसके उपर click करूँगा, external पर by default set है, आप इसे internal भी कर सकते हैं, आप देखेंगे, internal linking मेरे इस page के अंदर काफी जाद है, तो यह सारे highlight होगे है, जितने भी internal linking मेरे शो कर रहे है, external से 7 शो कर रहे है, और इसके बाद आप नीचे देखेंगे, यहां पर no follow और follow links भी मैंने add करें, तो इसके उपर मैंने click कर रहे है, तो friends, यहां पर मेरे इस website के अंदर follow links जितने भी होंगे, वो यहां पर show कर रहे है, और no follow मैंने 3 links दे रहे हैं, वो भी यहां पर बताएगा, यहां पर मुझे सूरजदास ने comment कर रहे है, तो वो no follow है, यह इस तरह से आपको बताएगा, जो आपने link दे रहे है, वो follow है, यह no follow, अगर वो follow link है और आप follow नहीं देना चाहते है, तो उससे आप no follow कर सकते है, अब उसके नीचे आ रहा है, चेक broken links, जैसी मैं इसके उपर क्लिक करूँगा, तो इसने total 7 link check करें, और इसमें आप देखेंगे, मेरा कोई भी broken link नहीं है, कोई भी मेरा 404 link नहीं है, किसी तरह का कोई मेरा error show नहीं कर रहा, वैसे broken link के उपर मैं वीडियो बना च search preview, अभी मुझे search preview बता रहा है कि Google के अंदर किस तरह से मेरा ये दिखाई देगा, यहां पर मेरा title आ रहा है, description और URL, description मैंने दी नहीं है, तो इसलिए यहां पर blank show कर रहा है, और उसके बाद जिसके अंदर last option आ रहा है, वो आ रहा है, Google search location simulator, इसके उपर जैसी मैं क्लिक चाहते हैं, मतलब keyword को देखना चाहते है कि एक keyword इंडिया के अंदर और वही same keyword, United States के अंदर कौन से number पर website rank कर रही हो, उस keyword में तो उसकी details आपको मिल जाएगी, एक बार मैं आपको करके दिखाता हूं, तब ही आपको clear होगा, यहां पर मैंने keyword research लिखा और उसके बाद execute research के पर मैंने click करा, आप देखेंगे मेरे सामने दो window open हो चुकिए, यहां पर यह दिखा रहा है friends, इंडिया के अंदर जो searches है, वो मुझे show कर रहा है, और यहां पर मुझे दिखा रहा है, जो US के अंदर searches है, मतलब आप एक click से United States, या फिर इस list में से आप किसी भी country को select कर सकते ह देख सकते हैं, कि उस keyword में कौन-कौन सी website rank है, इंडिया के अंदर keyword research जो keyword है, उसमें first number पर backlink को rank कर रहा है, और वहीं पर United States के अंदर moz rank कर रहा है, इस तरह से friends आपको details मिल सकती है, तो चैप आप इंडिया में लिखें या फिर US के लिखें, तो friends people also ask के अंदर यही same question पू उचा जा रहा है, और यहाँ पर और नीचे देखेंगे, तो friends यहाँ पर आपको details मिल जाएगी, कि कौन सी website कौन से number पर rank कर रही है, और यह extension बिल्कुल free है, इसमें आपको कुछ भी pay करने की जरूरत नहीं है, नॉर्मली बहुत सारे ऐसे tools आते हैं, जिसके लिए आपको का आपके पास एक Google Chrome होना जरूरी है, और आप अपनी website का on page और off page SEO की जो basic knowledge होती है, आपको यहीं से पता लग जागी, यह सारी कमियां बता देगा जो आपने गलत करी है, और इसे आपको काफी help मिलेगी अपनी website को Google के अंदर rank कराने में, आप इतनी मेहनत करें तो friends Google के अंद से और बहुत जल्दी मिलने वालों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत!